Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हो आप सब लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों बहुत दिनों के बाद आज का मेरा वीडियो। तो दोस्तों जो आप प्लांट लगाते Spider Plant, आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा प्यारा सा Spider Plant है और इसकी हाइट काफ़ी ग्रोथ हो गई, काफ़ी ये बड़ा हो गया और छोटे से पॉट में, गमले में मैंने इसको लगाया था। अभी ये बहुत पुराना हो गया, एक साल का ये पूरा प्लांट हो गया और उसकी काफ़ी हाइट भी बढ़ी है। इसके मैंने नीचे से पूरे जो लीव्स थे ख़राब वो निकाल दिए, इसके लिए नीचे से इसकी हाइट ज़्यादा दिख रही है और ऊपर के जो नए लीव्स आए वो भी काफ़ी हेल्दी और स्ट्रॉन्ग ग्रो हो गए। अगर आपके Spider Plant के मतलब आप उसकी प्रॉपर केयर नहीं कर सकते तो इसके आपको क्या करना है, इसका ख्याल कैसे रखना है, टिप्स कौन से इसके बारे में आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहले अगर आपका Spider Plant की ग्रोथ नहीं होती तो आपके नीचे के साइड से उसके ख़राब लीव्स पहले तुरंत निकालने हैं। इसके वजह से क्या होता है दोस्त, अगले जो ऊपर के जो पत्ते रहते, लीव्स रहते, वो प्रॉपर ग्रो नहीं होते और प्लांट की हाइट भी ग्रोथ नहीं करते और प्लांट जो रहता है Spider Plant घना ग्रो नहीं होता है। इसलिए आपको नीचे से प्लांट के सारे लीव्स ख़राब निकल देने, इससे आपकी प्लांट की हाइट भी बढ़ती है और प्लांट ऑटोमेटिकली ग्रो हो जाता है। दूसरी बात, अगर आपके प्लांट के पत्ते प्रॉपर ग्रो होने जाते हैं, मतलब छोटे-छोटे रहते हैं, ज़्यादा बड़े-बड़े इस तरह से पत्ते नहीं होते या तो आगे से पीले पड़ जाते हैं, तो आपको क्या करना है, पत्ते को आपकी जो मिट्टी रहती है, पहले आप मिट्टी जो रहती है मिट्टी का थोड़ा ऊपर का लेयर निकालते हैं और उसमें उसमें कोकोपीट ऐड करें या तो थोड़ा सा गोबर का खाद आप यूज़ कर सकते हो, वो भी बहुत हेल्दी रहता है प्लांट के लिए। इससे भी प्लांट बहुत हेल्दी से, और इसके पत्ते आप देख सकते हैं इसी तरह से आपके पत्ते शाइन और लंबे लंबे Spider Plant के पत्ते बन जाते हैं, बहुत घने और एकदम हेवी कड़कली। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पत्ते बहुत कड़क पत्ता रहता है ये, और काफ़ी अच्छे से इसका कलर, मिक्स कलर कितना प्यारा दिख रहा है। ये बहुत ओल्ड प्लांट है, इसकी वजह से इसके पत्ते और भी ब्यूटीफुल लगते हैं, सॉफ्ट नहीं रहते, थोड़े से हार्ड रहते हैं पर काफ़ी कलरफुल दिखाई देते हैं। तो इस तरह से अगर आपके जो पत्ते का अलग का मतलब टोक रहता है अलग का, तो आगे का टोक रहता है तो वो पीला पड़ जाता है, तो ख़राब हो जाता है, सड़ जाता है बार बार। तो आपको क्या करना है, जो लीव्स ख़राब है उसके आगे का टोक जो रहता है आपको कट कर देना है। इससे क्या होता है, पूरा पत्ता आपका ख़राब नहीं होता है प्लांट का, और पत्ता निकालने की आपकी ज़रूरत भी नहीं पड़ती। जितने पत्ते ख़राब हो जाएगा उतने पूरे प्रॉपर कट करें तो प्लांट को कुछ बचेगा नहीं, प्लांट तो दुबला दिखेगा। तो आपको क्या करना है, आगे का जो प्लांट का टोक रहता है पीला पड़ गया है या तो सूख गया, ख़राब हो गया, तो आपको उसको सीजर से मदद से थोड़ा सा कट करना है ताकि ये अच्छे से प्रॉपर ग्रो हो जाए। दूसरी बात दोस्तों, जो spider plant रहता है, एक इंडोर प्लांट भी है और आउटडोर प्लांट भी है। इसे आप इंडोर भी लगा सकते हैं या तो आउटडोर भी लगा सकते हैं। इंडोर में भी ये अच्छे से आता है, पर इंडोर में इसका बहुत ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि अगर आप इंडोर में इसको रखते हैं, शेडो में, डार्कनेस में इसको रखते हैं, वहाँ पे बिल्कुल भी वेंटिलेशन नहीं है, एयर नहीं है, फ्रेश एयर नहीं है, तो वहाँ पे आप ज़्यादा दिन तक इसको रखते हैं तो प्लांट डैमेज हंड्रेड परसेंट हो जाता है। धीरे धीरे पर पूरा ख़राब हो जाता है, क्योंकि इसको वेंटिलेशन मिलता नहीं, इसको एयर भी मिलता नहीं, तो ये पूरा शेडो डार्कनेस में रहकर थोड़ा सा ग्रोथ भी कम करता है और ख़राब होने लगता है। तो आपको क्या करना है, अगर आप इंडोर भी रखते हैं तो विंडो के साइड में जहाँ पे ब्राइटनेस आता हो, थोड़ी सी सनलाइट आती होगी मॉर्निंग की, वहाँ पे आप रख सकते हैं। तो दूसरी बात, अगर आपने डोर के बालकनी के पास में रखी जहाँ पे सन के कुछ मतलब सूर्य किरण आते होंगे और वहाँ थोड़ा फ्रेश एयर आता होगा, वेंटिलेशन आता होगा, वहाँ पे आप रखेंगे तो ये प्रॉपर ग्रोथ इसके आपको दिखाई देगी। हंड्रेड परसेंट श्योर इसकी मतलब जो ग्रोथ रहती है प्रॉपर हो ही जाती है। अगर आप इसकी प्रॉपर ख्याल करते हैं, देखभाल करते हैं तो ये बहुत आसानी से और अच्छे टाइप से ग्रो हो जाता है। वैसे तो spider plant की ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं रहती है, पर आप जहाँ पे उसको रखते हैं वो जगह फ्रेश होगी, फ्रेश एयर रहेगा तो ये बहुत अच्छे से ग्रोथ हो जाता है। मेरा भी प्लांट आप देख सकते हैं, छोटा सा प्ला मतलब जो गमला है पॉट में इसको लगाया और काफ़ी ये घना और बड़ा हो गया। फिर मैंने एक कोने में इसको मतलब एक साइड में इसको रख दिया मेरे ग्रिल के पास, तो पूरा भर के दिख रहा है वन साइड में। आप देखो कितना प्यारा ये प्लांट ग्रो हो चुका है। तो इस तरह से आप मतलब spider plant जो भी कौन सा प्लांट हो गए तो इस तरह से ख्याल करेंगे तो आपका प्लांट भी इसी तरह से घना दिखेगा। आपको यहाँ पे इसके पत्ते देख सकते हैं कितने लंबे लंबे बड़े बड़े इसके पत्ते हो गए। मैं वही बार बार बोल रही हूँ दोस्तों जी, आपके जो पत्ते ख़राब होते हैं तो आप तुरंत उसको पूरा मत काटे, जहाँ पे जो पार्ट ख़राब हो गया पत्तों को वही काट कर आप फेंक दे, बाकी पत्ता हेल्दी रहता है। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, thanks for watching.